गुड मॉर्निंग दोस्तों, welcome to ded engineering. तो आज की हमारी जो वीडियो है वो है connecting rod के ऊपर। तो आज की इस वीडियो में हम connecting rod को बनाएंगे। तो मैं चाहता हूं आप connecting rod को बनाने से पहले आप एक बार इसका फंक्शन देख लें, ताकि आपको डायग्राम अच्छे से बनाना आ जाए और आप डायग्राम को अच्छे से रिलेट भी कर पाओ। तो देखो ये क्लिप देखो एक छोटा सा, इसमें जो आपको अपर वाला पोर्शन जो है वो दिख रहा होगा वो पिस्टन से कनेक्ट है, और जो नीचे वाला पोर्शन है वो है क्रैंक शाफ्ट से कनेक्ट। तो बेसिकली इसका काम क्या होता है, ये जो रेसिप्रोकेटिंग मोशन जो होता है पिस्टन का, उसको ये रोटेटरी मोशन में कन्वर्ट करता है। और जो मतलब कि रेसिप्रोकेटिंग मोशन का मतलब ये होता है कि एक सीधी लाइन पे अप या डाउन या आगे पीछे होना। तो बेसिकली ये काम होता है रेसिप्रोकेटिंग मोशन का। तो चलिए अब हम सीखते हैं कि इसे बनाते कैसे हैं। तो आप देखेंगे कि हमें डायग्राम मतलब कि एग्जाम में कुछ इस टाइप की असेंबली गिवन होती है। हम इन्हें सभी पार्ट को असेंबल करके हमें इसका फ्रंट व्यू और टॉप व्यू बनाना होता है। जैसे आप सामने देख रहे होंगे ये इसका फ्रंट व्यू है और ये इसका टॉप व्यू है। हमें इन सभी पार्ट को असेंबल करके ये बनाना है टॉप व्यू और फ्रंट व्यू बनाना, फ्रंट व्यू टॉप व्यू, ठीक है। तो हम देखते हैं कि हमें गिवन क्या है। देखिए हमें सबसे पहले हम इस डायग्राम में देखते हैं तो हमें देखिए यहाँ से यहाँ तक जो डिस्टेंस हमें गिवन है वो है टेन सेंटीमीटर, ठीक है। फिर हम देखते हैं वाई से जो ए का डिस्टेंस है वो है वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। अब देखिए इधर आते हैं तो एक्स से जो यहाँ का डिस्टेंस है वो है थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। अब ये वाला जो इनर पोर्शन है अगर आप इसकी डिटेलिंग देखेंगे तो आपको यहाँ पे गिवन है। तो चलिए हम फटाफट से पहले सेंटर लाइन ड्रॉ करके और इतने डिस्टेंस पे हम मार्क लगा लेते हैं। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम सबसे पहले टेन को मार्क कर लेते हैं यहाँ से। यहाँ पे मैं लेता हूँ टेन, और अब टेन लेने के बाद क्या करना है, टेन लेने के बाद आपको एक बिल्कुल हल्की सी लाइन लेनी है इसके ऊपर, जिसको हम आसानी से बाद में मिटा भी सकें। ये हमारी टेन की लाइन हो गई। अब इसके बाद हमें फिफ्टीन के वहाँ पे सेंटर लाइन लगानी है फिफ्टीन के डिस्टेंस पे। तो यहाँ पे आ जाइए और यहाँ पे क्या करेंगे हम, यहाँ पे एक सेंटर लाइन ड्रॉ कर देंगे। अब ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो अब हम इस साइड क्या करेंगे, थ्री सेंटीमीटर पे हम फिर से सेंटर लाइन ड्रॉ कर देंगे।
अब हमारा ये पोर्शन कंप्लीट हो चुका है। अब देखिए ये जो अंदर वाला पोर्शन है वो हमें यहाँ पे गिवन है। तो इसकी जो फर्स्ट सर्कल है, फर्स्ट सर्कल का डायमीटर हमें थर्टी गिवन है, यानी कि हम क्या करेंगे, कंपास को 1.5 सेंटीमीटर खोलेंगे और एक आर्क लगा देंगे, मतलब कि एक सर्कल बना देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए ये हिडन लाइन जो है, हम ये जो डैश्ड फॉर्म में जो है वो हिडन लाइन को दर्शाते हैं। तो इसकी जो डायमीटर दे रखी है वो हमें 34 दे रखी है। तो हम क्या करेंगे, कंपास से 1.7 खोलेंगे और एक सर्कल बना देंगे डैश फॉर्म में। अब देखिए ये जो 40 वाला जो हमें सर्कल बनाना है उसमें एक कंडीशन है। कंडीशन क्या है कि इनके बीच में जो दूरी है, इनके बीच में हमें गैप प्रोवाइड कर रखी है वन एम एम की। सेम इधर हमें वन एम एम की गैप प्रोवाइड कर रखी है। तो चलिए हम बनाते हैं। सबसे पहले थर्टी का हम वो बनाएंगे। तो हम कंपास को सबसे पहले खोल लेते हैं। फिफ्टीन हमने खोल लिया। अब हम एक सर्कल बना देंगे। अब फिर हमने सेवनटीन खोलना है कंपास को, हम एक सर्कल और लगा देंगे डैश फॉर्म में। अब ये हमारा हिडन लाइन भी बन चुका है। अब क्या करना है हमें, अब यहाँ पे हमें एक एम एम का गैप लेंगे दोनों साइड, एक एक एम एम। हमने यहाँ पे एक एम एम का गैप ले लिया और इधर भी हमने एक एम एम का गैप ले लिया। सेम इधर करना है हमें, एक एम एम का गैप इधर लेंगे और एक एम एम का गैप इधर लेंगे। अब हमें क्या करना है, इसके बाद थर्टी फोर के बाद फोर्टी की जो हमारी लाइन है उसके लिए हम क्या करेंगे, टू खोलेंगे कंपास को और लाइन लगा देंगे। अब देख लेते हैं। अब देखिए हमारा जो फोर्टी था उसके बीच में वन एम एम गिवन था, तो हमने वही किया है, यहाँ पे हमने one M M one M M छोड़ दिया है। अब हम बात करते हैं, देखिए इसमें क्या है, ये वाला जो पोर्शन है हमें, ये जो गिवन है इस साइड, यहाँ से देखिए यहाँ पे गिवन है इसका कि यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है पूरा वो है सिक्सटी, यानी कि सेंटर से हमारा थ्री सेंटीमीटर इधर जाएगा, सेंटर के बाद इधर थ्री सेंटीमीटर जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, थ्री सेंटीमीटर हम उस साइड चलेंगे, हम इधर थ्री सेंटीमीटर की लाइन लगा लेते हैं और इधर भी थ्री सेंटीमीटर की लगा लेते हैं। सेम हमें ऐसे ही इस साइड करना है।
अब ये लगाने के बाद हम क्या करेंगे, ये लगाने के बाद देखिए हमें क्वेश्चन में गिवन है जो इनके बीच का गैप है वो है थ्री एम एम, ठीक है। और देखिए यहाँ पे हमें कुछ गिवन नहीं है कि इसके बाद हम कितना छोड़े, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे वन एम एम हम छोड़ देंगे और उसके बाद हम नाइन ऊपर जाएंगे, फिर हमें थ्री एम एम की लाइन लगा देनी है और फिर हम इसको सर्कल से मिला देंगे, ठीक है। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे पहले थ्री एम एम ले लेते हैं, ए एक दो तीन यहाँ पे मिला देते हैं और हम क्या करेंगे इसको हम मिला देंगे इससे, और सेम हम क्या करेंगे इधर भी यही करेंगे हम, हमने ये मिला दिया इसको, अब इसको लाइन को भी हम मिला देंगे। अब हमें क्या करना है, अब हमें क्वेश्चन में कुछ गिवन ही नहीं है तो हम क्या करते हैं यहाँ पे एक एम एम हम इधर छोड़ देते हैं यहाँ, और सेम इस साइड हम क्या करेंगे एक एम एम छोड़ देंगे यहाँ, और फिर क्या करेंगे हम नाइन इस साइड ऊपर जाएंगे, यहाँ से नाइन हम यहाँ आगे और फिर हम नाइन यहाँ से यहाँ आगे, ठीक है। अब क्या करेंगे इन दोनों लाइनों को हम सर्कल से मिला देंगे, हमने मिला दिया। अब क्या करना है हमें फिर थ्री ऊपर आना है, ठीक है। तो हम थ्री पे मार्क करके और लाइन लगा देंगे, ठीक है। अब हम मिला देते हैं इसको सिक्स से। अब इसको भी आगे एक्सटेंड कर देंगे हम लाइन को और फिर मिला देंगे, ठीक है। अब इतना करने के बाद हमें क्या करना है, देखिए हमें इतना करने के बाद हमारी जो ये अपर वाली लाइन है वो है फोर्टी टू की, ठीक है। यहाँ पे देखिए हमें क्या करना है, उसके बाद आर्क लगाना है एक फोर्टी टू का, ठीक है। तो हम क्या करेंगे प्रकार खोलेंगे और एक आर्क लगा देंगे। हम खोल लेते हैं टू पॉइंट वन। अब यहाँ पे कंपास रखो, हमने एक आर्क लगा दिया, ठीक है। और सेम हम क्या करेंगे, इस साइड भी बनाएंगे, जैसा हमने इस साइड बनाया था वैसे ही सेम हमें इस साइड भी बनाना है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, जैसे हमने अपर वाला पोर्शन बनाया था, मैंने सेम मतलब कि डाउन वाला पे बनाया है ताकि जो टाइम है वो कंज्यूम कम हो। तो अब हमें क्या करना है, वही 42 वाला आर्क लगा देंगे यहाँ पे खोल के यहाँ पे, ठीक है। अब हमारा ये वाला पोर्शन तैयार हो चुका है। अब हमें क्या करना है, अब हमें जो ये नट और बोल्ट है इसको हमें प्लेस करना है इनके बीच में। तो देखिए नट की जो मतलब कि सेंटर लाइन है उसकी जो हमें लेंथ है वो 42 दे रखी है, यानी कि 21 इधर और 21 इधर। तो हम क्या करेंगे, यही करने वाले हैं। तो हम 21 इधर से ले लेंगे यहाँ और इधर भी। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम सेंटर लाइन बना देते हैं नट और बोल्ट का, सेम ऐसे इधर। अब ये हमारा नट का जो है सेंटर लाइन बन चुका है। अब देखिए इसकी जो हेड है, पहले तो मैं बता दूं ये क्या है, ये स्क्वायर हेडेड बोल्ट है, ठीक है। अगर आप मेरी वीडियो देखते होगे तो आपने देखते ही पहचान लिया होगा कि ये स्क्वायर हेडेड बोल्ट है, ठीक है। अब देखिए इसका जो हेड है वो दे रखा है 12 और इसकी चौड़ाई जो है वो दे रखी है 6, ठीक है। और इसकी जो पूरी मतलब कि वो देखें हम तो 36 दे रखा है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये 12 बनाएंगे 6 की हाइट पे, ठीक है। और हाँ, इसकी जो मतलब कि ये दे रखी है यहाँ से यहाँ तक, वो आप 8 भी ले सकते हैं और 6 भी ले सकते हैं, ठीक है। मैं अभी यहाँ पे 8 यूज कर रहा हूँ। तो 8 के लिए हम क्या करेंगे, 4 इस साइड लेंगे और 8 पे हम यहाँ पे यहाँ पे लाइन लगा देंगे, 4 यहाँ पे और 8 यहाँ पे। अब इसको भी हम डैश फॉर्म में करेंगे क्योंकि ये हमें दिखेगा नहीं अंदर वाला पोर्शन, बिल्कुल हल्के हाथों से। सेम इस साइड हमें करना है सही, सेम यहाँ पे भी। अब ये हो गया हमारा जो उसका अंदर का डी था वो हमें पता चल गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से हम आएंगे 6 ऊपर, यहाँ तक आ जाओ 6, ठीक है, यहाँ पे। अब क्या करो, यहाँ से हमें क्या करना है, 6 हमें इस साइड और 6 हमें इस साइड, ठीक है। और हमें क्या करेंगे, इनको ऐसे करके यहाँ पे मिला देंगे, सेम यहाँ पे। अब सेम हमें यहाँ पे भी करना है इसी साइड, सेंटर लाइन से हम सिक्स आएंगे ऊपर, और क्या करेंगे सिक्स उधर और सिक्स इधर। अब यहाँ पे लाइन लगाओ, यहाँ पे पॉइंट लगाते हैं और यहाँ पे अब इन दोनों लाइनों को मिला दो, इन दोनों लाइनों को भी हम मिला देंगे, ठीक है। ये हमारा स्क्वायर हेडेड का जो बोल्ट है उसका हेड तैयार हो गया, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब देखो इसका जो बोल्ट है नीचे जो है ये वाला पोर्शन तैयार करना है। तो देखो इसमें क्या है, ये जो है थर्टी यहाँ से मतलब कि थर्टी सिक्स है, मतलब कि हम यहाँ से पहले थर्टी सिक्स नीचे आएंगे, यानी कि थ्री पॉइंट सिक्स। यहाँ पे हम मार्क लगा लेते हैं। अब देखो इसका जो मतलब कि ये हेड वाला जो पोर्शन है इसमें हमें गिवन है कि ये जो है इसकी भी चौड़ाई कितनी है, वो है सिक्स, ठीक है। और मतलब कि इसकी यहाँ से यहाँ तक जो ये वाला पोर्शन है वो कितना रहेगा, वो ट्वेल्व के जितना का हमारा हेड होगा इसका, तो उतने का ही नट वाला भी पोर्शन होगा, ठीक है। तो हम आ जाते हैं यहाँ पे और सिक्स हम ले लेते हैं सबसे पहले। यहाँ पे आ गया हमारा सिक्स। अब क्या करो, यहाँ पे सिक्स इधर और ट्वेल्व इधर, इतना हो गया। अब यहाँ पे आ जाते हैं हम, ऐसे लाइन लगा दो उससे थोड़ा पहले ही, और ये वाला भी हम आगे लाइन एक्सटेंड कर देते हैं, हिडन लाइन जो है हमारी। अब क्या करेंगे, हम इन दोनों को ऐसे गोल कर देंगे और ये जो हमारी लाइन है इसको इससे मिला देंगे, ठीक है। और अब क्या करो, इसको लाइन हम सीधी खींच देंगे ऐसे। वैसे तो दोस्तों इसमें क्या होता है, हमें आर्क लगाना होता है कंपास से, लेकिन मैं अभी आर्क नहीं लगा रहा हूँ क्योंकि वीडियो और ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो आप क्या करना, यहाँ से कंपास खोलना एक, और मतलब कि यहाँ पे, और सेंटर से एक आर्क ऐसे लगा देना, ठीक है। फिर यहाँ से ऐसे करके और एक आर्क ऐसे लगा देना, और इधर से भी ऐसे, तो ये हमारी पूरी शेप में आ जाएगी।
ठीक है, अब हमें सेम ऐसे ही इस साइड करना है। तो चलो जल्दी जल्दी हम कर लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सिक्स इधर आ जाते हैं, यहाँ पे हम लाइन को थोड़ा एक्सटेंड कर लेते हैं। अब क्या करो, अब यहाँ पे मैं आर्क लगा के दिखा देता हूँ आपको कैसे आर्क लगता है। पहले कंपास को यहाँ खोलो और देखो ऐसे करके आर्क लगा दो एक, फिर यहाँ पे रखो कंपास को, फिर एक ऐसे, फिर एक ऐसे। ये बहुत छोटा पोर्शन है इसलिए ढंग से बन नहीं पाया। अब इन लाइनों को हम मिला देंगे इसको इससे। अब बीच वाला पोर्शन जो है उसको थोड़ा सा एक दो एम एम आगे निकाल दो, इधर भी दो एम एम, और फिर एक लाइन लगा दो यहाँ। ये हमारा तैयार हो गया। अब अपर वाला पोर्शन तैयार करते हैं। तो देखिए अपर में हमें कितना गिवन है यहाँ से पता चल जाएगा। जो हमारा फर्स्ट वाला सर्कल है उसकी डायमीटर दे रखी है एटीन, यानी कि हमें क्या करना है, कंपास को नाइन खोलेंगे एक सर्कल लगा देंगे। सेकंड वाला कितना है ट्वेंटी फोर, यानी कि बारह खोलेंगे एक सर्कल लगा देंगे। और उसके बाद देखिए यहाँ से यहाँ तक की जो उसकी दूरी दे रखी है वो है फोर्टीन, यानी कि ट्वेंटी एट का हमें सर्कल बनाना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, नाइन का सर्कल लगा लेते हैं। अब हमने नाइन का सर्कल लगा लिया। अब उसके बाद हमें कितना करना है, ट्वेंटी फोर का। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ट्वेल्व खोलेंगे कंपास को और फिर एक सर्कल बना देंगे। मैं यहाँ से छोड़ रहा हूँ क्योंकि ना मुझे लाइन मिलानी है। अब उसके बाद क्या करेंगे, ट्वेंटी एट का। तो ट्वेंटी एट के लिए हम कितना खोलेंगे, फोर्टीन। अब ये हमारा बन चुका है इधर का पोर्शन। अब देखो दोस्तों मैं आपको एक बताता हूँ। देखो जो हमने यहाँ पे लाइन लिया है, ये एक्स एक्स, ये वाई और ये वाई, ठीक है। अब देखो यहाँ का जो पूरा मतलब कि वो है डिटेल यहाँ पे दे रखी है। यहाँ पे दे रखी है कि पहले यहाँ से यहाँ तक की जो इसका डिस्टेंस है वो है इलेवन। तो हम क्या करेंगे, इलेवन यानी कि हम फाइव मान लेते हैं, फाइव इधर और फाइव इधर, फाइव और फाइव टेन हो गया, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना है हमें, इसके बाद हमें फोर इधर छोड़ना है, फोर इधर छोड़ना है, ठीक है। तो हम फोर इधर छोड़ देते हैं, एक पॉइंट लगा देते हैं, और इधर भी हम फोर छोड़ के एक पॉइंट लगा देते हैं। और उसके बाद क्या करना है हमें, उसके बाद हमें एक एम एम छोड़ना है इधर और एक एम एम छोड़ना है इधर, ठीक है। अब देखिए सेम इधर पाँच है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैं टू टू कर देता हूँ, टू एम एम इधर, टू एम एम इधर, ठीक है। टू एम एम इधर हमने छोड़ दिया और टू एम एम यहाँ पे छोड़ दिया और फोर यहाँ पे हमने पॉइंट लगा दिया। उसके बाद क्या करेंगे, फोर हम उस साइड लेंगे और फोर हम इस साइड लेंगे। उसके बाद हमें एक एम एम छोड़ना है, एक एम एम का गैप देना है, एक एम एम इधर लगा लिया हमने और एक एम एम इधर। अब देखो अब हम क्या करेंगे, देखो जो आउटर लाइन है, मतलब कि ये वाला जो पोर्शन है इसको इससे मिला दो सबसे पहले, ठीक है। अब ये क्या करेंगे हम, इसको ऐसे हम मिला देंगे इससे, ठीक है। सेम इधर करो, ये वाला जो है सेकंड से मिला दो और लाइन से ऐसे कनेक्ट करके ऐसे मतलब कि इससे मिला दो और ये सर्कल के साथ ऐसे अटैच हो जाएगा। फिर ये लास्ट वाला जो है उसको इससे मिला दो। अब ये बन गया हमारा, और सेम इधर कर देंगे इसको हम इससे। अब इसको इससे मिला दो। हम्म। अब ये वाली जो लाइन है ये वाली ऐसे इससे मिला दो। अब क्या करना है हमें, अब देखो इसमें नट लगा रखा है, ये वाला जो पोर्शन है इसमें नट लगा रखा है यहाँ पे, तो हमें यही नट यहाँ पे असेंबल करना है। तो उसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, देखो सबसे पहले यहाँ पे 15 का हमें 15 डिग्री दे रखी है, तो क्या करो कंपास को रखो इधर यहाँ पे और 15 यहाँ पे आ जाओ। 15 यहाँ पे आने के बाद लाइन लगा दो इधर। अब लाइन हमारी लग गई। अब देखो इसमें क्या दे रखा है, इसमें हमारी यहाँ से जो यहाँ पे इसका जो सेंटर पॉइंट है वो हमें 11 पे करना है, यानी कि 1.1 पे। तो हम इसका सबसे पहले सेंटर बना लेते हैं, तो 1.1 पे रखेंगे ऐसे और एक सेंटर बना देंगे यहाँ पे।
अब इतना हो गया हमारा। अब क्या करना है, अब देखो ये वाला नट वहाँ पे असेंबल करना है, उसकी यहाँ पे डिटेलिंग दे रखी है। देखो नट की जो पूरी लेंथ है वो है ट्वेंटी वन, ठीक है, ट्वेंटी वन हमें गिवन है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ट्वेंटी वन पे यहाँ पे निशान लगा लो, यहाँ मतलब कि हम एक ले लेते हैं, एक ऊपर एक नीचे। तो यहाँ पे हमने पॉइंट लगा लिया और यहाँ पे हमने पॉइंट लगा लिया, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना है, देखो इसकी जो डायमीटर है मतलब कि डी है जो वो है सिक्स, तो हम थ्री उस साइड ले लेंगे, थ्री इस साइड, ठीक है। तो हमने ले लिया थ्री इस साइड और थ्री इस साइड ले लिया, ठीक है। अब ये हमारा हो चुका। अब देखो इसका जो हेड है वो भी हमें सिक्स का ही गिवन है, तो हमें क्या कहेंगे, इसको जहाँ पे हमने टू की वो ली थी वहाँ पे हम मिला देंगे और हम आएंगे नीचे फाइव और हम इस लाइन को यहाँ से मिला देंगे ऐसे, ये हमारा हेड तैयार हो जाएगा। अब इसको भी मिला दो ऐसे। अब ये स्क्वायर में है तो स्क्वायर को हम ऐसे भी दिखाते हैं। अब ये हमारा ये वाला भी पोर्शन तैयार हो चुका है, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर दोस्तों आपको लगता है कि इस वीडियो से रिलेटेड आपको कोई भी कमेंट या सजेशन देना चाहिए तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना। मुझे आप लोगों के कमेंट का बेसब्री से इंतज़ार रहता है। आपका कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। Have a nice day.